हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का notebook academy में। तो जनरल स्टडीज़ की जो हमने एक सीरीज स्टार्ट की है फॉर SSC CGL की, उसमें आज हम कवर करने वाले हैं इकोनॉमिक सेक्शन को। इससे पहले हमने हिस्ट्री का पूरा कोर्स कंप्लीट करवा दिया 2010 से लेकर 2022 तक। जितने भी पेपर हुए हैं, जितने भी शिफ्ट के हैं, सारे के सारे क्वेश्चन हमने कवर करवा दिए हैं और उसको जाके आप लोग देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में। यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक डाल दूंगा, PDF की लिंक भी यहाँ पे आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, telegram की लिंक वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पे हम कवर करने वाले हैं 2022 में जो अप्रैल में महीने में पेपर हुआ है SSC CGL का, उसके सारे के सारे शिफ्ट के क्वेश्चन यहाँ पे हम कवर कर लेंगे। ये काफ़ी यूजफुल रहने वाला है क्योंकि आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो इकोनॉमिक सेक्शन होता है इसमें बहुत सेलेक्टेड एरिया से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इससे क्या होगा कि आपको लिमिटेड रिसोर्स में मैक्सिमम आउटपुट मिल जाएगा। तो चलिए ठीक है, वन बाई वन सारे क्वेश्चन कवर करते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों में कवर किया है, जिसके लिए जो यूजफुल रहेगा उसे यूटिलाइज कर लेगा। और चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो आया था वो आया था which of the following is an indirect tax in India. तो पूछा गया था कि भाई इंडिया में, भारत में अप्रत्यक्ष कर कौन है या इनडायरेक्ट टैक्स जिसको बोलते हैं वो कौन सा है। चार ऑप्शन थे, गुड एंड सर्विस टैक्स जिसको बोलते हैं जीएसटी, दूसरा था इनकम टैक्स, तीसरा था कॉर्पोरेशन टैक्स और चौथा था कैपिटल गेन टैक्स। अब देखिए इनकम टैक्स जो होता है जो अर्न करता है उसी को पे करना पड़ता है। कॉर्पोरेशन का भी सेम वही है और कैपिटल गेन का भी है। जीएसटी बेसिकली जो होता है गुड एंड सर्विस टैक्स जो होता है, जिसको वस्तु एंड सेवा कर बोलते हैं, ये इनडायरेक्ट टैक्स है। एक्चुअली कोई वस्तु पे पड़ता है। तो एक्चुअली जो हमारा जो खरीदता है, मतलब इसे जो बेचता है उसको पेमेंट नहीं करना पड़ता, जो खरीदता है उसको पेमेंट करना पड़ता है। इनडायरेक्ट टैक्स सीधे से ये बात है कि जीएसटी जो होता है गुड एंड सर्विस टैक्स, वो क्या है कि इनडायरेक्ट टैक्स है। हमेशा याद करिए इनडायरेक्ट टैक्स हमेशा वस्तु पर लगता है, ठीक है, किस पर लगता है, किसी प्रोडक्ट पर लगता है इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है। तो अप्रत्यक्ष कर किस पर लगता है, किसी वस्तु पे या इंडा प्रोडक्ट पे बोलते हैं उस पर लगता है, ठीक है। चलिए ठीक है, इसका करेक्ट ऑप्शन क्या, ऑप्शन ए करेक्ट है, एक गुड्स एंड सर्विस टैक्स बोलते हैं, जीएसटी इसको बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या आया था, अगला क्वेश्चन है which of the following statement is and are correct. Only marked only market goods are considered while estimating G gross domestic product यानी कि GDP. The work done by women at her home it's outside the purview of GDP. In estimating GDP only final goods and services are considered. तो इसमें कहा गया था निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही या गलत है। सकल घरेलू उत्पाद या जीडीपी जिसको बोलते हैं, अनुमान लगाने समय केवल विनिमय की गई वस्तुओं पर विचार किया जाता है। एक महिला द्वारा अपने घर पर किया गया कार्य सकल घरेलू उत्पाद के दायरे से बाहर है। तीसरा ऑप्शन था कि सकल घरेलू उत्पाद का अनुमान लगाने में केवल अंतिम वस्तुओं और सेवाओं पर विचार किया जाता है। तो देखिए ऐसा होता है कि जब भी जीडीपी कैलकुलेट करते हैं, जिसको ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कहते हैं, तो इसमें क्या होता है, हमेशा जो फिनिश प्रोडक्ट होता है उसकी बात करते हैं, ठीक है, फाइनल प्रोडक्ट की बात करते हैं। जो कहते हैं फाइनल प्रोडक्ट, जैसे आप कार जब मैन्युफैक्चरिंग होती है डिफरेंट में पार्ट पार्ट लगते हैं, जैसे उसमें टायर भी लग गया, उसमें मशीनरी का भी यूज किया जाता है। इंटरमीडिएट प्रोसेस कुछ नहीं होता। हम जब भी कैलकुलेट करते हैं तो पूरे के पूरे जब कार असेंबल होकर तैयार हो जाती है उसकी बात करते हैं। इसी तरह से इसमें कहा गया फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की बात करें, जब प्रोडक्ट तैयार हो जाए। दूसरा, अगर वीमेन है, हमारी माता जो घर में माँ है, उन लोग जो बनाते हैं घर पे काम करते हैं, उसके लिए उनको कोई पेमेंट नहीं मिलता, वो भी जीडीपी से बाहर रहता है। तीसरा जो होता है इसमें कि मार्केट गुड्स एंड सर्विसेज की बात करते हैं, ठीक है। अब घर में कुछ बना रहे हैं उसी को खा ले रहे हैं, उसकी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। मार्केट में जो प्रोडक्ट अवेलेबल है उसकी बात करते हैं जीडीपी में, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा? Option B is correct. First second third तीनों ऑप्शन सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है which bank is referred to as the lender of last resort. किसी बैंक को अंतिम उपाय का ऋणदाता कहा जाता, किसको कहा जाता है? चार ऑप्शन थे, central bank, state bank, Dena bank, world bank. देखो सेंट्रल बैंक जिसको बोलते हैं, जो भारत में आरबीआई है, किसी भी देश का जो सेंट्रल बैंक होता है, जैसे इंडिया के केस में RBI reserve bank of India है, उसे बैंकर्स का बैंक बोलते हैं। तो अंतिम ऋण जो होता है, जब बैंक को इनसे लोन लेना होता है तो ये किससे लेते हैं? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, आरबीआई से लेते हैं, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं the lender of last resort बोलते हैं, अंतिम उपाय का ऋणदाता इसको बोलते हैं। सेंट्रल बैंक होता है भारत के केस में, RBI, RBI and reserve bank of India बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is India first paperless budget. तो कहते हैं भारत में निम्नलिखित में से कौन सा पहला पेपरलेस बजट था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पेपरलेस बजट कब था। तो इसमें चार ऑप्शन थे, यूनियन बजट दो हज़ार अठारह उन्नीस, यूनियन बजट दो हज़ार बीस इक्कीस, यूनियन बजट दो हज़ार उन्नीस बाईस, उन्नीस बीस एंड यूनियन बजट दो हज़ार इक्कीस बाईस। तो जो 2021 और 22 का जो यूनियन बजट था इसको पेपरलेस बजट, बजट बोलते हैं, ठीक है। अगला कौन सा क्वेश्चन आया था, the value of GDP gross domestic product of India is publish by PIB in. कहते हैं भारत के जो सकल घरेलू उत्पाद है इसको जीडीपी का बोलते हैं, का मूल पीआईबी द्वारा इसमें प्रकाशित किया जाता है। तो याद कीजिए जो भी जीडीपी ऑफ इंडिया पब्लिश किया था वो पब्लिश किया था किसमें? चार ऑप्शन थे, US dollar, yen, yuan, Indian rupee. इसे इंडियन रूपी में पब्लिश किया था। जब भारत की जीडीपी की बात करिए तो भारत का रूपी में पब्लिश किया जाता है। अगला question, in which year had India ratio of public debt to GDP gone up to record 84.2%। कहा गया था कि किस वर्ष में भारत के सर्वाधिक सार्वजनिक ऋण का सकल जो घरेलू उत्पाद का अनुपात है वो रिकॉर्ड बयासी पॉइंट टू परसेंट हो गया था। तो इसके चार ऑप्शन थे, उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार तीन में, दो हज़ार एक में। तो इसका करेक्ट ऑप्शन सी ऑप्शन 2003 में जो है ये हो गया था, सी ऑप्शन करेक्ट है। अगला देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आता है कि what is a tax system that collect a greater share of income from those with high income than the those with lower income. ठीक है, तो ये है। तो ऐसे जो होता है इसको देखो, एक होता है प्रोग्रेसिव होता है, एक होता है रिग्रेसिव होता है। चार ऑप्शन थे, एक होता है प्रोपोर्शनल टैक्स, एक होता है रिग्रेसिव, एक पायरोल टैक्स, एक प्रोग्रेसिव। तो इस प्रोग्रेसिव टैक्स का मतलब क्या है, इसका करेक्ट ऑप्शन चौथा ऑप्शन करेक्ट है। मतलब क्या होता है सीधे, जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे आपको ज़्यादा टैक्स, टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। जिसकी इनकम कम है उसको कम टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा, इसको बोलते हैं प्रोग्रेसिव टैक्स। ठीक है, रिग्रेसिव का मतलब क्या होता है कि जैसे जिसकी इनकम बढ़ रही है उसको कम देना पड़ा, जिसको जैसे कि जब, जब भी प्रोडक्ट के दाम बढ़ते हैं, जैसे दूध है का पैकेट है, उसका जब प्राइस एक रुपये भी बढ़ेगा तो इसका इफेक्ट जो होता है, जो गरीब लोग हैं उनको ज़्यादा इफेक्ट, ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन एक दो रुपये बढ़ने से अंबानी को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। क्यों? क्योंकि उसके पास बड़ी पॉकेट है, तो इसलिए उसको रिग्रेसिव नेचर बोलते हैं। तो प्रोग्रेसिव नेचर जो होता है, जब जिसका इसमें लिखा ना कि is the tax system which collect greater share of income from those who have high income, जिसकी इनकम ज़्यादा है उसको ज़्यादा पेमेंट करना पड़े, जिसकी कम है उसको कम पेमेंट करना है, इसको बोलते हैं प्रोग्रेसिव टैक्स। जैसे कि हमारा जो इनकम टैक्स होता है प्रोग्रेसिव होता है, जीएसटी जो होता है ये रिग्रेसिव में आ जाता है जब मतलब प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन और आया था, according to the output method GDP is calculated at. देखो जीडीपी कैसे कैलकुलेट किया, चार ऑप्शन फार्मूले थे, उसमें करेक्ट ऑप्शन क्या है, उसमें करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन ए है कि GDP at constant price minus taxes plus subsidies. जैसे आपने क्या किया कि जीडीपी कैलकुलेट किया, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज जितने भी हैं उनको आपने उनका वैल्यू कैलकुलेट किया, फिर जो टैक्सेस दिया गया उसको माइनस कर दिया, फिर गवर्नमेंट क्या होता है जो सब्सिडीज देती है उसको ऐड कर लिया गया, तो वहाँ से मिल गया जीडीपी कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, या स्थिर कीमतों पर सकल घरेलू उत्पाद माइनस कर प्लस सब्सिडी हो जाती है। ठीक है, ये इसका करेक्ट ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, at a regional rural bank the share of government of India is. चार ऑप्शन कहते हैं एक क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक में भारत सरकार का कितना हिस्सा होता है, तो चार ऑप्शन है forty percent, sixty percent, fifty percent, twenty percent. इसका करेक्ट ऑप्शन है फिफ्टी परसेंट। जो रीजनल रूरल बैंक्स होते हैं उसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो शेयर होता है वो फिफ्टी परसेंट होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following does not come under the category of public goods. कहते हैं इसमें निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक सामान की श्रेणी में नहीं आता है। चार ऑप्शन थे, government administration, food items, national defence, roads. तो जो फूड आइटम्स होते हैं ना ये सार्वजनिक सामान की श्रेणी में नहीं आते हैं। ठीक है, तो correct option B option correct है। अगला क्वेश्चन क्या था, which of the following was the first development bank in India. कहते हैं निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला विकास बैंक था। फोर ऑप्शन थे, national housing bank, export import bank of India, industrial finance corporation of India and fourth है industrial development bank of India. Correct option option क्या था, ऑप्शन सी करेक्ट है, भारतीय औद्योगिक वित्त निगम, India industrial finance corporation of India जो है ये फर्स्ट डेवलपमेंट बैंक है इंडिया में, सी ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन क्या आता है, the system of MSP, MSP का फुल फॉर्म याद कर लीजिए, कभी पूछा जा सकता है। Minimum support price was first introduce for in 1966 to 1967 and later expanded to include other essential food crops. ठीक है, चार ऑप्शन था। करें जब एमएसपी दी गई थी, सबसे पहले इंट्रोड्यूस की गई थी, तो सबसे पहले किस पे इंट्रोड्यूस की गई थी, उसके बाद एक्सपेंड कर दिया गया। सबसे पहले जो एमएसपी दी गई थी वो वीट पे दी गई थी, ठीक है, इस पे गेहूं पे, ठीक है। पहले चार ऑप्शन थे, ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, वीट हो गया एंड रागी हो गया। तो जो एमएसपी दिया गया सबसे पहले वो दिया था वीट पे, गेहूं पे एमएसपी दिया गया था। उसके बाद इसको एक्सटेंड किया गया अलग अलग चीज़ों पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है Central Board of Director of Reserve Bank of India appointed for a term of. कहते हैं जो Central Board of India director है, Central Board of Reserve Bank, वो कितने साल के लिए इनका कार्यकाल होता है? तो ये अपॉइंट किया जाता है, चार ऑप्शन थे, थ्री टू फोर फाइव। तो एक्चुअली चार साल का इनका टर्म होता है। कितने साल का इनका अपॉइंटमेंट होता है, अवधि होती है? चार साल की होती है। अगला देखते हैं, The regional rural banks are stabilized on the recommendation of on rural के रूरल क्रेडिट। कहते हैं ग्रामीण ऋण पर किसकी सिफारिशों पर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना की गई थी? तो चार ऑप्शन, एक रेखी समिति थी, एक केलकर समिति था, टंडन समिति, नरसिम्हा समिति। जो नरसिम्हा कमेटी थी उसके रिकमेंडेशन पे ग्रामीण ऋण पर ये बैंक ग्रामीण बैंकों की स्थापना की गई थी, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट होता है नरसिम्हा कमेटी। अगला क्वेश्चन क्या था, Who among the following was the first Indian governor of Reserve Bank of India? तो निम्नलिखित में से कौन भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर थे? तो चार ऑप्शन है, C D Deshmukh, H V R Langer, P C Bhattacharya, L K Jha. The correct option है option A, C D Deshmukh जो है वो भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर थे, ठीक है। अगला question, G D deflator is also called. कहते हैं GDP deflator is also called implicit inflation index, explicit inflation index, implicit price deflator, implicit explicit price deflator. तो जीडीपी डिफ्लेटर किसे कहा जाता है? तो चार ऑप्शन थे, उसमें करेक्ट ऑप्शन के सी ऑप्शन कहा जाता है निहित मूल अपस्फीति कारक जो होता है। तो ये बताएं इम्प्लिसिट जो प्राइस डिफ्लेटर होता है, तो जीडीपी डिफ्लेटर बेसिक क्या होता है, प्राइस का एक इंडिकेटर होता है, रेशियो होता है जीडीपी डिफ्लेटर, ठीक है। इन्फ्लेशन को एक तरह से इंडिकेट करता है कि प्राइस कितना ऊपर नीचे जा रहा है, इन्फ्लेशन कितना है। तो इम्प्लिसिट प्राइस डिफ्लेटर होते हैं, क्या इसको बोलते हैं जीडीपी डिफ्लेटर को। तो ठीक है, दो अप्रैल 2022 में जो जितने भी सारे शिफ्ट हुए हैं उन सारे शिफ्ट के सारे क्वेश्चन यहाँ पे कवर कर दिए मैंने। और इसमें जो है ना कुछ सेलेक्ट जी मतलब आपको याद क्या करना है, आपको जीएसटी के चारों तरफ घूमना है और थोड़ा बहुत बैंक्स के बारे में देख लेना, आरबीआई के बारे में। इससे ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना, दो ही टॉपिक पढ़ना, इतने में आपके सारे के सारे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। इस बार भी ज़्यादा चेंज नहीं होने वाला क्योंकि अप्रैल में ही हुआ है, फिर अभी दिसंबर में होने वाले, बनाने वाले लगभग वही लोग फिर से रहेंगे।
और ज़्यादा इसमें डाइवर्ट नहीं होना, सिलेक्टेड पढ़ना है। जैसे आप जीएसटी के बारे में पढ़ लीजिए, सारे के सारे क्वेश्चन वहीं उसी से रिलेटेड है। थोड़ा सा आरबीआई के बारे में पढ़ लीजिए, वहाँ से हो जाएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और share support and subscribe notebook academy. और हिस्ट्री का आप जाके वहाँ पर देख लीजिएगा, काफ़ी यूजफुल है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से कवर किया गया। आपको डांस फॉर्म भी काफ़ी यूज हो जाएंगे वहाँ पे, सारे के सारे क्वेश्चन में। इस बार अगर पेट का आपने एग्जामिनेशन दिया तो वहाँ पे डांस फॉर्म जो क्वेश्चन पूछा गया था वो उसी में से आया था, जो प्रीवियस क्वेश्चन यहाँ का है SSC CGL का, तो काफ़ी बेनिफिट आने वाला है। And thank you so much for watching the video.